Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूँ, देखिए बात करने वाले हैं M sixty Machinegun Correction की। पुल बैक स्टॉक्स के माध्यम से इसको समझेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे। ढेर सारी चीज़ें आप इस वीडियो के माध्यम से सीखोगे, समझोगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन की सीरीज को आप देखें, समझें, सीखें, बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया गया है। और पूरी series V one, V two, V three करके आपके लिए वीडियो सीरीज एडेड है। साथ में निफ्टी की, आ, ऑप्शन सेलिंग वीकली साइकिल के बेसिस पे, 15 मिनट साइकिल के बेसिस पे किस तरीके से उसको समझाया गया, आप उसको भी समझ सकते हो। और बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया, आप देखिए, समझिए और प्रैक्टिस जरूर कीजिए। आज जिस स्टॉक की हम चर्चा करेंगे GlaxoSmithKline से हम सीखेंगे कुछ। फार्मा, GLAXO फार्मा इसको कहूँगा मैं, एक बड़ा स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 43,000 करोड़ के पार है। देखिए, और किस तरीके से उधार मुक्ति ये कंपनी है और क्यों ये पिछले कुछ टाइम में रडार में थी, किस तरीके से यहाँ पे पॉजिटिविटी है, क्या इस पर्टिकुलर मैं कहूँगा मूवमेंट का मतलब है, ज़रा देखिए। इस स्टॉक का ये मंथली चार्ट है। M sixty Machinegun Correction क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि किस तरीके से बार-बार इस जोन से प्राइस रिजेक्ट हुआ था। मैं यहाँ पे एक एरिया नहीं, एक लाइन नहीं ले रहा हूँ, पूरा जोन ले रहा हूँ, क्योंकि इस जोन में ये एरियाज भी कवर हो जाते हैं, देख रहे हो ना। तो बार-बार प्राइस इन इस जोन से रिजेक्ट हो रहा था। तो इसका मतलब क्या है कि अगली बार जब ब्रेकआउट होगा तो हमारे पास पुल बैक आएगा वापस इस पर्टिकुलर जोन तक, जो यहाँ पे हुआ। और अगर आप इसको तसल्ली से देखोगे तो M sixty Machinegun Correction का मतलब एम सिक्सटी मतलब मंथली, और रैली के बाद 60 पे आके हॉल्ट लेना आर एस आई पे, इसको हम M sixty Machinegun Correction कह रहे हैं। अब छोटे टाइम फ्रेम में अगर आप इस रैली को देखोगे तो आप इसको भी इंजॉय कर लोगे, जो कि 1400 से 2400 तक की गई। फिर ये करेक्शन आई है, उसके बाद इस रैली का महत्व और बढ़ जाता है। अब ध्यान से देखना और सीखने समझने की कोशिश करना इस पर्टिकुलर पार्ट को। मैंने स्ट्रेट लाइन आपके सामने ड्रॉ करी, मैंने ये बॉटम पे जोन आपके सामने ड्रॉ करने की कोशिश करी। देखिए ये जोन पूरा है। अब देखिए ये रिजेक्शन कैंडल होती है, फिर से एक रेड कैंडल बनती है। अगर इस वॉल्यूम के कंटेक्स्ट में देखोगे तो वॉल्यूम गायब है। अप्रैल के मंथ में एक पॉजिटिविटी देखने को मिलती है, तो अप्रैल एंड में हमारे लिए स्टॉक और इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक काइंड ऑफ पॉजिटिविटी, एक काइंड ऑफ रिवर्सल अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा, और साथ में एम सिक्सटी करेक्शन। अब आपके मन में एक क्वेश्चन होगा, यार अप्रैल के एंड में अगर मुझे दिख जाता स्टॉक तो बहुत जल्दी इस चीज़ को समझ लेता। तो मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि हम आपको टाइम पे बिल्कुल चीज़ें आपको लर्निंग पर्सपेक्टिव से लेके आते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक नहीं बल्कि चार स्टॉक्स की हमने बात करी थी फार्मा सेक्टर में पुल बैक शेयर्स के रूप में। GLAXO, M sixty correction वाला ये GLAXO देख रहे हो ना, ये लाइन सीधे रैली, उसके बाद पुल बैक, उम्मीद थी एक रैली की। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो इसको जरूर देखें। और जून में हमने इसके बारे में काफ़ी डिटेल में इन लेवल्स पे भी चर्चा करी थी। अब आपको हो गया किन लेवल्स पे, ये बिल्कुल अर्ली, ये जून के जोन पे जब ये स्टार्ट हो रहा था। तो मैं आपको अब छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा। अभी हम फिलहाल M sixty Machinegun Correction के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब हम एम सिक्सटी के बारे में बात कर रहे हैं तो एम सिक्सटी को जब हम समझेंगे, अब ध्यान से आप खुद देखना, एम सिक्सटी का मतलब एक बड़ी करेक्शन जो कि मंथली टाइम फ्रेम पे मोमेंटम के बाद आ रही है। तो ये रैली, ये मोमेंटम, और अब इस पर्टिकुलर जोन को भी देखेंगे जो अप्रैल में बना था। मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाऊंगा, वॉल्यूम आपका सपोर्ट कर रहा है, सब कुछ आपका सपोर्ट कर रहा है। मैं डेली टाइम फ्रेम पे, वहां से आप कुछ सीखोगे, समझोगे। तो डेली टाइम फ्रेम में मैं अगर अप्रैल पे आता हूँ तो अप्रैल 29 का सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा, क्योंकि हमने वीडियो का कवरेज अप्रैल 29 के आसपास किया था, जो ये कंसोलिडेशन चल रही थी 21 के आसपास, 2100 के आसपास का प्राइस था। अब देखिए इसी पर्टिकुलर जोन को देखना, ये जो एम सिक्सटी करेक्शन है वो किस तरीके से कहाँ तक आई। ये एम सिक्सटी करेक्शन का जो बहुत ही बेहतरीन चीज़ मुझे देखने को मिला, एक रैली और फिर एक करेक्शन देखने को मिला। और आप खुद देख सकते हो डेली पे टू हंड्रेड एस एम ए के पास ये चीज़ आती है और उसके बाद आपको बड़ी रैली देखने को मिलती है कुछ ही दिनों के अंदर। तो देख रहे हो ना कितना इंपॉर्टेंट है M sixty Machinegun Correction, मतलब ये मोमेंटम वाली करेक्शन। लेकिन अगर मैं कहूँ, जैसा मैंने आपको कहा कि जून में भी इस वीडियो को कवर किया था, अगर आप लास्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो काफ़ी डिटेल में इसके बारे में चर्चा की गई है। देखिए जून 23, यहाँ से आपको डिटेल मिल जाएगी, आप यहाँ से देख समझ सकते हो, समझ सकते हो, सीख सकते हो। अब फिलहाल अब जून सीरीज में क्यों आपके मन में क्वेश्चन होगा, जून सीरीज में क्यों ये स्टॉक आया था जून 23 में, तो उसका रीजन है अर्ली प्राइस साइकिल का समझना। देखिए हम सारी डिटेल्स आपको प्राइस साइकिल के बेसिस पे कहते हैं, बड़े टाइम फ्रेम में क्या चल रहा है उसके बेसिस पे, छोटे टाइम फ्रेम में कैसे आप एंट्री ले सकते, ले सकते हैं उसके बारे में कहते हैं। और अगर आप एंट्री एक बार ले लेते हो, आपका स्टॉप लॉस फिक्स है, तो आपको पता है आपका स्टॉप लॉस का जोन क्या है, कहाँ पे आपका स्टॉप लॉस है। तो अगर आपके डायरेक्शन में जाने के बाद स्टॉक नीचे भी आता तो आपको पता है this is just a correction, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस डिफाइंड है। उसके बाद आप देखिए रैली, फिर से अगर मान लो आपने एंट्री ले ली, अब आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे है, तो इस करेक्शन से आपको डर नहीं लगेगा। क्यों डर लगेगा? क्योंकि आपको पता है आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे है। देखिए जोन देख रहे हो। तो इंपॉर्टेंट क्या है रिस्क को मैनेज करना, इंपॉर्टेंट क्या है साइकिल को समझना। ये छोटी-छोटी चीज़ें जरूर है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इसलिए इनको जरूर समझें, देखें और प्रैक्टिस कीजिए। देखिए प्रैक्टिस जब हम बड़े टाइम फ्रेम में जाते हैं, छोटे टाइम फ्रेम में जाते हैं, जैसे मंथली, वीकली, डेली, हम जनरली किसी भी स्टॉक के लिए ये तीन टाइम फ्रेम को फोकस करने की कोशिश करते हैं। तो इन तीन टाइम फ्रेम में हम क्या देख रहे हैं, मंथली में करेक्शन का को समझने की कोशिश कर रहे हैं। अगर इसी चार्ट को अगर मैं रिसेंट करेक्शन के बारे में बात करूं, जिसको हम एम सिक्सटी करेक्शन कह रहे हैं, ये करेक्शन मोमेंटम में आने के बाद की करेक्शन है। अगर आप देखो यहाँ पे इस तरीके की करेक्शन, ये मोमेंटम में आने के बाद की करेक्शन है, तो क्लियरली आपको दिखा है। तो जब आप यहाँ पे सारी चीज़ें मंथली के हिसाब से चल रहे हो, मैं, मैं ये मान के चलता हूँ आपने एंट्री ली, जो ये रेड कैंडल है ना इसके क्लोज के ऊपर, बल्कि बिल्कुल इसके टॉप के ऊपर, यानी कि twenty one, twenty two hundred पे आपने एंट्री ली मान लो। अब now you know the stop loss, आपका स्टॉप लॉस डिफाइंड है, तो ये आपका स्टॉप लॉस है। तो ये चीज़ें, ये रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट पार्ट, ये सारी चीज़ें डिफाइंड है। Now you can go ahead, क्योंकि चीज़ें डिफाइंड है। तो डिफाइंड होना इंपॉर्टेंट है। डिफाइंड होना क्या है, इंपॉर्टेंट है। उससे क्या होता है, अब आपको पता है आपका लॉस कितना हो सकता है, and on the basis of that loss आपका पोजीशन का साइज डिफाइन होगा। पोजीशन का साइज आप कितना लॉस ले सकते हो उसके बेसिस पे डिफाइन होगा। तो ये हमने Glaxosmithkline का एग्जांपल लिया, लेकिन वीडियो में हमने और भी बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में बात करी। तो ये बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल होता है M 60 Correction। मतलब एक बार मोमेंटम मंथली में आ गया, बहुत अच्छी बात है, मोमेंटम आ गया, वो मोमेंटम रहा तीन महीने तक, फिर उसके बाद तीन महीने करेक्शन आपको देखने को मिली, दो महीने करेक्शन और तीसरे महीने रिवर्सल देखने को मिला। तो ये क्या कहलाएगा, M 60 Correction। यहाँ पे अपॉर्चुनिटी आपको बड़े टाइम फ्रेम, छोटे टाइम फ्रेम, इनको कंबाइन करके मल्टी टाइम फ्रेम वाइज इसको देखना है, समझना है, उसके बेसिस पे लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी को समझना है डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे। तो अगेन क्या है, करेक्शन को हम समझ रहे हैं, साइकिल्स को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, हम मल्टी टाइम फ्रेम को समझने की कोशिश कर रहे हैं, एंड सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रिस्क मैनेजमेंट को समझने की कोशिश कर रहे हैं। और ये सब लर्निंग का पार्ट है, ये सब प्रोसेस का पार्ट है। तो जब भी हम प्रोसेस के साथ चलते हैं आगे, तो there is a probability, high probability कि वो प्रोसेस को आप इंप्रूव आने वाले टाइम पे कर सकते हो। लेकिन वो प्रोसेस आपको जब फॉलो करोगे तो एक पूरा प्लान है उसमें, उसमें एंट्री है, उसमें एग्जिट्स है, उसमें रिस्क मैनेजमेंट है। तो प्रोसेस को जब हम एक सिस्टमेटिक प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो there is high probability success होने के। तो ये हमने यहाँ पे सीखा, समझा, GLAXO का एग्जाम्पल लिया और उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ समझ में आया होगा जरूर। और वीडियो अच्छा लगा तो आप शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.